नमस्कार, मैं मुन्ना, आप सभी का Cook With Munna चैनल में बहुत बहुत मनपूर्वक स्वागत करता हूँ। आज हम प्रीमिक्स से chocolate sponge cake कैसे बनाते हैं यह देखेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से वीडियो एक्सप्लेन की है, दैट्स वाई आप यह वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक बिल्कुल स्किप ना कीजिए। अगर आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कीजिए। चलो तो फिर रेसिपी बनाने को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चॉकलेट प्रीमिक्स से केक बनाने के लिए कौन कौन से चीज़ों की आवश्यकता हो देखेंगे। उसके लिए मैंने इधर एक कप इतना चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है। कौन से ब्रांड का इधर प्रीमिक्स ले सकते हैं। अगर आप वेट से मेजरमेंट करेंगे 250 ग्राम मैंने इतना प्रीमिक्स इधर लिया है। वैसे हमें एक कप प्रीमिक्स के लिए आधा कप इतना पानी लेना है और एक टेबल स्पून इतना हमें इधर ऑयल लेना है। कौन सा भी ऑयल इधर आप ले सकते हैं। बस इन तीनों चीज़ों की आवश्यकता है हमें प्रीमिक्स से केक बनाने के लिए। सबसे पहले हम एक बाउल में सभी चीज़ें हमारी ऐड कर देंगे। एक कप इतना चॉकलेट प्रीमिक्स, आधा कप इतना पानी और एक टेबलस्पून इतना ऑयल। अभी मैं इन सभी चीज़ों को स्पैचुला के मदद से कट एंड फ्लो मेथड से मिक्स कर दे रहा हूँ। इस तरीके से हमें एक ही डायरेक्शन में मिश्रण चलाते हुए रिबन टाइप कंसिस्टेंसी का बैटर बना लेना है। यह देखिए, एक ही डायरेक्शन से मिश्रण चलाते हुए मैंने रिबन टाइप कंसिस्टेंसी का बैटर बना लिया है। इसी प्रकार हमको हमारा बैटर बना लेना है। अभी यह रेडी बैटर मैं साइड में रख दे रहा हूँ। अभी मैंने केक बनाने के लिए एक गोल आकार का केक टिन लिया है। किसी भी आकार का आप इधर केक टिन का यूज़ कर सकते हैं। केक टिन में हमें एक चम्मच इतना ऑयल डाल के इसे ब्रश से ग्रीस कर लेना है। केक टिन को ग्रीस करने के बाद अभी हम इसमें बटर पेपर सेट कर देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप इसमें एक चम्मच इतना मैदा डस्ट कर सकते हैं। अभी हम बटर पेपर को भी ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अभी हम इस टीन में अपना रेडी बैटर इस प्रकार से ट्रांसफ़र कर लेंगे। बैटर डालने के बाद हमें केक टीन को इस प्रकार तीन से चार बार से टैप कर लेना है। इस प्रकार केक टीन को टैप करने से हमारे केक के बैटर में जो भी एक्स्ट्रा के एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे और हमारा केक अच्छे से फूलता है। अभी हमारा केक पूरी तरीके से बेक करने के लिए रेडी हो गया है। अभी मैं केक बेक करने के लिए एक पैन हाई फ्लेम के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन के अलावा आप इधर कढ़ाई का प्रयोग कर सकते हैं। पैन के सेंटर में हमें एक स्टैंड इस प्रकार से सेट कर देना है और पैन को लिड से कवर करके 10 मिनट के लिए पैन को प्री हीट कर लेना है। पैन को प्री हीट होने के लिए रखकर 10 मिनट हो गए हैं। अभी मैं लिड हटा दे रहा हूँ। अभी हम गैस की फ्लेम एकदम स्लो करेंगे। अभी हम अपना रेडी केक टिन इस प्रकार से स्टैंड के ऊपर सेट कर देंगे और पैन को लिड से कवर करके हमारा केक 18 से 20 मिनट के लिए लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे। केक बेक होने के लिए रखकर तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं। अभी मैं लिड हटा दे रहा हूँ। वाह, यह देखिए केक हमारे कितने अच्छी तरीके से फूलकर ऊपर की ओर आया है। अभी मैं केक बेक हुआ है वो चेक करने के लिए एक टूथपिक का प्रयोग कर रहा हूँ। टूथपिक हमें केक में इस प्रकार से डिप कर लेनी है। अगर आपके पास टूथपिक ना हो चाकू का प्रयोग कर सकते हैं। या देखिए टूथपिक हमारे पूरी तरीके से क्लीन आई है, मतलब हमारा केक पूरी तरीके से बेक हुआ है। अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और केक को हम पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे।
तकरीबन 20 मिनट के लिए मैंने केक को पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है। अभी इस केक को हम टिन से अनमोल्ड करेंगे। सबसे पहले चाकू की मदद से केक के साइड लूज कर दे रहा हूँ इस तरीके से। केक के साइज़ लूज करने के बाद अभी मैं एक पैड केक टिन पे उल्टा रख के केक टिन को ऐसे पलट दे रहा हूँ। अभी हम केक टिन को तीन से चार बार ऐसे टैप कर लेंगे। यह देखिए, हमारा केक टिन एकदम क्लीन बाहर आया है। उसी प्रकार आप देख सकते हैं हमारा केक कितना स्पॉन्जी बना है। यह देखिए, अभी हम केक से बटर पेपर हटा लेंगे। अगर आपको फूडी से हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वाह, यह देखिए फूडीज हमारे केक को कितनी अच्छी तरीके से जाली आई है। यह देखिए कितना मस्त हमारा केक स्पॉन्जी बना है। सो, हमारा केक की रेसिपी रेडी हो गई। कैसी लगी आपको यह रेसिपी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए। वैसे ही मैंने इधर पाव किलो का स्पॉन्ज तैयार किया है। अगर आपको आधा किलो का स्पॉन्ज तैयार करना होगा तो आप अपने सभी इंग्रेडिएंट्स डबल कर लीजिए। सो आप इस स्पॉन्ज के इस प्रकार से तीन लेयर कट के इसके ऊपर आइसिंग करके अपना आधा किलो का केक तैयार कर सकते हैं। सो फूडीज आप इधर तक मेरा वीडियो देख रहे हो ना, अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thanks for watching, thank you.